Hello friends, welcome back to my YouTube channel the living life. Friends, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गुजरात के जगत मंदिर चार धामों में से एक धाम DWARKA DHAM के बारे में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप यहाँ कैसे पहुँच सकते हैं, यहाँ घूमने के लिए DWARKA के आसपास कौन कौन सी जगहें हैं, यहाँ रहने खाने की व्यवस्था क्या है और आपका टोटल खर्चा कितना हो सकता है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। DWARKA पहुंचने का सबसे सस्ता तरीका बाई ट्रेन है। आपको DWARKA के लिए डायरेक्ट ट्रेन बहुत सारी शहरों से मिल जाएंगी। अगर नहीं मिलती तो आप अहमदाबाद या राजकोट तक आ सकते हैं। वहां से बस या ट्रेन से आप DWARKA पहुंच सकते हैं। DWARKA पहुंचने के बाद स्टे की बात करें तो यहाँ बहुत सारी धर्मशाला और गेस्ट हाउस भी हैं। अगर आपका बजट लो है तो आप यहाँ स्टे कर सकते हैं। आपको यहाँ बहुत सारे प्राइवेट होटल्स भी मिलेंगे जो कि 800 से 1000 के बीच में अच्छे खासे होटल्स मिल जाएंगे। तो अब हम बात करते हैं यहाँ खाने की व्यवस्था के बारे में। आपको यहाँ 120 रुपए से 200 के बीच में अच्छा खासा थाली मिल जाएगा। जब आप DWARKA पहुंच जाते हैं तब आपको सबसे पहले DWARKADHISH MANDIR जाकर दर्शन करना है। याद रखें कि यहाँ फोन कैमरा बिल्कुल भी अलाउ नहीं है। आप अपना फोन मंदिर परिसर में ही जमा कर दें। DWARKADHISH MANDIR के दर्शन करने के बाद आप सुदामा सेतु जाइए। फिलहाल कुछ समय से सुदामा सेतु बंद पड़ा हुआ है, तो आप इन रास्तों से होते हुए दूसरी ओर पहुंच सकते हैं। यहाँ आने के बाद आपको लक्ष्मी नारायण मंदिर के दर्शन करने हैं। यहाँ दुर्वासा मुनि का आश्रम भी है जहाँ वे बैठकर तप किया करते थे। फिर आप पहुंचते हैं पंचनंदा तीर्थ। यहाँ पहुंचकर आपको पांचों कुंड के जल का स्वाद लेना है। पंचनंदा तीर्थ में टोटल 5 कुंड है। पांचों कुंड में जल का स्वाद मीठा होने के साथ साथ अलग भी है। आप गोमती घाट में स्नान भी कर सकते हैं। गोमती घाट में स्नान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। यहीं गोमती नदी और समुद्र का संगम भी होता है।
इसके बाद हम जाएंगे रुक्मणी मंदिर, जो कि DWARKADHISH MANDIR से 2 किलोमीटर की दूरी पर है। रुक्मणी मंदिर का एक अलग ही इतिहास है। कहा जाता है कि एक बार भगवान कृष्ण और उनकी पत्नी रुक्मणी दुर्वासा ऋषि को DWARKA आमंत्रित करने के लिए गए। दुर्वासा ने भगवान तथा उनकी पत्नी को स्वयं अपने कंधों पर रथ उठाकर DWARKA ले जाने के लिए कहा। माता रुक्मणी और भगवान श्री कृष्ण खुशी खुशी इसके लिए तैयार हो गए और उन्होंने चलना शुरू कर दिया। रास्ते में रुक्मणी जी को प्यास लगी और गंगा का पवित्र पानी प्राप्त करने के लिए कृष्ण ने धरती पर लाठी मारी, परंतु दुर्वासा ऋषि को पानी की पेशकश किए बिना ही रुक्मणी ने पानी पी लिए, जिसके कारण दुर्वासा ऋषि को क्रोध आ गया और उन्होंने रुक्मणी को श्राप दिया कि वह अपने पति से बिछड़ जाएंगी। तब से माता रुक्मणी यहाँ रहने लगी। अब हम जाएंगे शिवराजपुर बीच। शिवराजपुर बीच का एंट्रेंस फी 30 रुपीज़ है पर पर्सन। आप यहाँ कम से कम 1 से 2 घंटे का प्लान बनाकर आइए। आप यहाँ banana ride, scuba diving, parasailing और भी कई वाटर स्पोर्ट्स का आनंद ले सकते हैं। शिवराजपुर बीच DWARKA से 11 किलोमीटर की दूरी पर है। सफ़ेद रेत के साथ यह बीच बहुत ही शांत और बहुत ही सुंदर बीच है। यहाँ आकर आप समुद्र के खूबसूरत नज़ारों का आनंद ले सकते हैं। वैसे तो यह शांत समुद्र तट है, लेकिन वीकेंड पर यहाँ काफ़ी भीड़ होती है। यह समुद्र तट अपने परिवार और दोस्तों के साथ घूमने के लिए बहुत ही अच्छी जगह है। शिवराजपुर बीच ऐसा बीच है जहाँ पर वो सारी चीज़ें हैं जो कि एक बेहतरीन समुद्र तट में होनी चाहिए। यहाँ का पानी नीला और बहुत ही साफ है। यह गुजरात का एक ऐसा बीच है जिसको ब्लू फ्लैग बीच का दर्जा मिला है। ब्लू फ्लैग का दर्जा उन्हीं बीच को मिलता है जो कि दुनिया में बहुत ही साफ और स्वच्छ होते हैं। शिवराजपुर बीच के बाद अब हम चलते हैं भेंट DWARKA, जो कि ओखा में है और ओखा DWARKA से लगभग 30 किलोमीटर की दूरी पर है। भेंट DWARKA जाने के लिए आपको बोट का सहारा लेना होगा, जो कि 15 से 20 मिनट में आपको भेंट DWARKA पहुंचा देगा। एक बोट में लगभग 50 से 70 लोग जाते हैं और पर पर्सन 20 रुपीज़ चार्ज है। फ्रेंड्स, अगर आप अपनी पूरी फैमिली के साथ आए हुए हैं तो आप अलग से एक प्राइवेट बोट में भी भेंट DWARKA जा सकते हैं, जिसमें 5 से 6 लोगों का 3 से 3,500 तक चार्ज लगता है।
कहा जाता है कि इसी स्थान पर भगवान श्री कृष्ण की अपने मित्र सुदामा से भेंट हुई थी। इस मंदिर में श्री कृष्ण और सुदामा की प्रतिमाओं की पूजा की जाती है। मंदिर में मौजूद भगवान द्वारकाधीश की प्रतिमा के बारे में कहा जाता है कि इसे माता रुक्मणी ने स्वयं तैयार किया था। भेंट DWARKA पहुंचने के बाद आप अपना फोन, जूते, चप्पल सब मंदिर परिसर में फ्री में जमा कर सकते हैं। उसके बाद मंदिर में प्रवेश करें और दर्शन कीजिए। दर्शन करने के बाद आप थोड़ा और आगे जाकर सोने की DWARKA भी जा सकते हैं, जिसमें एंट्रेंस फी लगता है प्रति व्यक्ति के हिसाब से 40 रुपए। यहाँ दर्शन करने के बाद आप गोपी तालाब जाइए, यहाँ कुछ देर आराम कीजिए और फिर रवाना होइए नागेश्वर महादेव ज्योतिर्लिंग की ओर, जो कि 12वां ज्योतिर्लिंग है। नागेश्वर मंदिर एक प्रसिद्ध मंदिर है जो भगवान शिव को समर्पित है। भगवान शिव का यह प्रसिद्ध ज्योतिर्लिंग DWARKA से 17 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस पवित्र ज्योतिर्लिंग के दर्शन की शास्त्रों में बड़ी महिमा बताई गई है। कहा गया है कि जो श्रद्धापूर्वक इसकी उत्पत्ति और महात्म्य की कथा सुनेगा वह सारे पापों से छुटकारा पाकर समस्त सुखों का भोग करता हुआ अंत में भगवान शिव के परम पवित्र दिव्य धामों को प्राप्त होगा।
आप यहाँ महादेव के दर्शन करने के बाद कुछ देर मंदिर में ध्यान भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे DWARKA के टोटल विजिटिंग प्लेसेस। DWARKA में 2 दिन काफ़ी है एक्सप्लोर करने के लिए। और जब आप DWARKA पहुंचकर ऑटो हायर करते हैं तब वो 1200 से 1500 रुपया चार्ज करते हैं और आपको पूरी DWARKA घुमाते हैं। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।